नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
कृषि मंत्री बादल ने किसानों के बीच 1.35 करोड़ की परिसंपत्ति बांटी। कृषि मंत्री ने कहा है कि किसानों के हित में कृषि से संबंधित विभिन्न योजनाओं का लाभ दिया जा रहा है। उन्होंने कहा है कि बाघ और जंगल का जो संबंध है वही नेता व जनता का होना चाहिए। किसानों की आय बढ़ाने के लिए सरकार लगातार प्रयासरत है। उन्होंने कहा कि वर्तमान में परंपरागत खेती के साथ आधुनिक तकनीकों का उपयोग अवश्य करें, इससे लागत कम आएगी और आय बढ़ेगी। उन्होंने कृषि विभाग से संबंधित विभिन्न योजनाओं की जानकारी दी एवं योजनाओं का लाभ लेने की बात कही। उन्होंने कहा है कि वर्तमान में बेहतर कृषि उपज एवं आय के लिए आधुनिक तकनीकों का उपयोग अवश्य करें। सरकार किसानों की सुविधा के लिए विभिन्न योजनाओं के साथ लगातार बेहतर कदम उठा रही है। सरकार को किसानों की परेशानियों का एहसास है और सरकार समस्याओं को दूर करने के लिए काम कर रही है। उन्होंने कहा कि Jharkhand सरकार गरीबों के लिए बनी है। राज्य सरकार जो भी योजनाएं लाती है आप सभी उसका भरपूर लाभ उठाएं। गिरिडीह में बड़ा हादसा, छह लोगों की मौत। Jharkhand के गिरिडीह में बड़ा सड़क हादसा हो गया है। इस हादसे में छह लोगों की मौत हो गई। ये लोग बारात से लौट रहे थे। मृतकों में दूल्हा के दो चाचा और दो चचेरे भाई भी शामिल है। दरअसल एक स्कॉर्पियो में दस लोग बारात से वापस लौट रहे थे। वापस आते समय उनकी गाड़ी ने कंट्रोल खो दिया और भीषण एक्सीडेंट हो गया। इस दौरान पांच लोगों की मौके पर ही मौत हो गई, जबकि एक ने इलाज के दौरान दम तोड़ दिया है। हादसे की वजह गाड़ी की तेज रफ्तार और ड्राइवर को नींद आना बताया जा रहा। घटना मुफस्सिल थाना और भरकट्टा आप के समीप पर सुबह ढाई से तीन बजे बताई जा रही है। Jharkhand सरकार फरवरी में पेश करेगी 2024 का बजट। साल 2024 कई मायनों में अहम होगा। राजनीतिक गतिविधियों के साथ साथ आर्थिक क्षेत्र में भी हलचल बढ़ेगी। चुनावी वर्ष होने के कारण सरकार भी वित्तीय वर्ष 2024-25 के बजट को लेकर तैयारी में जुट गई है। केंद्र सरकार द्वारा आगामी बजट अंतरिम बजट के रूप में होगा। एक फरवरी को देश के वित्त मंत्री अंतरिम बजट पेश करेंगे। इधर Jharkhand सरकार भी आम बजट की तैयारी में जुट गई है। केंद्र द्वारा अंतरिम बजट पेश करने के पश्चात फरवरी में ही Jharkhand सरकार आम बजट पेश करने की तैयारी में है। Jharkhand वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव Jharkhand के पहले वित्त मंत्री हैं जो लगातार पांचवें साल सदन में बजट पेश करेंगे। Ranchi में छठ को लेकर 19 से 20 नवंबर तक भारी गाड़ियों की नो एंट्री। छठ महापर्व को लेकर Ranchi के यातायात व्यवस्था में बदलाव किया गया है। 19 नवंबर को सुबह 8 से रात 11 और 20 नवंबर रात 2 से सुबह 10 बजे तक शहर में भारी वाहनों के प्रवेश पर रोक लगा दी गई है। ट्रैफिक एसपी कुमार गौरव ने इससे संबंधित आदेश जारी किया है। जारी आदेश में कहा गया है कि भारी वाहन रिंग रोड होकर अपने गंतव्य तक जाएगी।
Ranchi के ट्रैफिक के व्यवस्था के बारे में जानकारी देते हुए ट्रैफिक एसपी ने बताया है कि छठ घाटों के आसपास वाहन पार्किंग के लिए भी स्थल निर्धारित किया गया है, ताकि व्रती अपने वाहनों को सही जगह पर पार्क कर सके और ट्रैफिक व्यवस्था में भी किसी भी तरह की परेशानी न हो। कई जगहों पर की गई पार्किंग व्यवस्था भी है। 6 फरवरी से टेंथ ट्वेल्थ की परीक्षा। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल की ओर से मैट्रिक और इंटरमीडिएट 2024 की परीक्षा 6 से 26 फरवरी तक आयोजित की जाएगी। इसे लेकर जैक ने तैयारी भी शुरू कर दी है। इस बार परीक्षा समय पर आयोजित करने की दिशा में सभी जिलों के शिक्षा पदाधिकारियों को भी सूचित किया गया है। साथ ही परीक्षा कदाचार मुक्त हो, इसे लेकर हर स्तर से तैयारी करने का निर्देश दिया गया। सभी परीक्षा केंद्रों में सीसीटीवी कैमरे दुरुस्त करने से लेकर अन्य तैयारियों को पूरा करने को कहा गया है। जैक अध्यक्ष अनिल कुमार महतो ने बताया है कि परीक्षा समय से ही शुरू होगी। आठवीं, नौवीं और ग्यारहवीं की परीक्षा जनवरी व फरवरी माह में आयोजित की जाएगी। इस बार मैट्रिक इंटर में करीब सात लाख परीक्षार्थी शामिल होने की संभावना है। इंडिया गठबंधन नहीं ठगबंधन, बीजेपी। विकसित भारत संकल्प यात्रा के तहत पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय राज्य मंत्री अश्विनी कुमार चौबे शनिवार को Jharkhand के dumka पहुंचे। इस दौरान dumka परिसदन में कहा है कि बिहार और Jharkhand में अवैध खनन राज्य सरकारों के संरक्षण में चल रहा है। इसकी वजह से ही दोनों राज्यों में आपराधिक घटनाओं में लगातार बढ़ोतरी हो रही है। एक सवाल के जवाब में अश्विनी चौबे ने कहा है कि इंडिया गठबंधन नहीं ठगबंधन है। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के बारे में पूछे जाने पर कहा है कि उन्हें तो तुरंत सत्ता से इस्तीफा देकर किसी आरोग्यशाला में जाने की जरूरत है। Jharkhand में आईडी ब्लास्ट में एक साल में चार जवान व दस ग्रामीणों की मौत। पश्चिमी सिंहभूम जिले में नक्सलियों के खिलाफ अक्टूबर 2022 से अभियान चलाया जा रहा है। नक्सल विरोधी इस अभियान में लगे सुरक्षा बलों के जवानों को रोकने के लिए नक्सलियों ने बड़ी संख्या में जंगलों में आईडी बिछाए रखे हैं। इसकी चपेट में आने से अब तक उनतीस पुलिसकर्मी व सात ग्रामीण घायल हो चुके हैं। वहीं चार पुलिसकर्मी शहीद हो गए, जबकि दस ग्रामीणों को अपनी जान गंवानी पड़ी है। आईडी ब्लास्ट में सबसे ज़्यादा जानें अति नक्सल क्षेत्र टोटो व गोइलकेरा थाना क्षेत्र में की गई है। नक्सली पुलिस पर ग्रामीणों की जान को खतरे में डालने का आरोप लगाते हैं, तो पुलिस का कहना है कि ग्रामीणों को अपनी जान बचाने के लिए नक्सली ढाल की तरह इस्तेमाल कर रहे हैं। विदेश में रह रहे Jharkhand के लोग मना रहे महापर्व छठ। छठ महापर्व की आस्था सात समुंदर पार यानी विदेश धरती पर फैल गई है। यह एक ऐसा पर्व है जो परिवार को एकजुट करने का संदेश देता है। इस पर्व की महत्ता विदेश में बसे हर भारतीयों को मालूम है, इसलिए विदेश में रहकर भी छठ महापर्व का अनुष्ठान कर रहे हैं। वहीं सामूहिक तो कहीं घर में ही पूजा अर्चना की तैयारी है। कई लोग छठ के अवसर पर विदेशी जमी छोड़ अपनी घर Ranchi पहुंच चुके हैं और व्रतियों की मदद कर रहे हैं।
उत्तरकाशी टनल में फंसे Jharkhand के श्रमिकों ने कहा, हम ठीक हैं। उत्तराखंड के उत्तरकाशी जिले में सिलक्यारा और डंडाल गांव को जोड़ने के लिए बन रहे यमुनोत्री नेशनल हाईवे पर निर्माणाधीन टनल में पिछले छह दिनों से 40 श्रमिक फंसे हुए हैं। इनमें 15 श्रमिक Jharkhand के हैं। शुक्रवार को Jharkhand से गए अधिकारियों के दल ने टनल साइट के अंदर जाकर देखा व पाइप के माध्यम से श्रमिकों से बात भी की। उप श्रमायुक्त प्रदीप लकड़ा ने श्रमिकों से बात कर कहा है कि रेस्क्यू ऑपरेशन चल रहा है, Jharkhand सरकार ने उन्हें भेजा है, आप सब ठीक हैं ना? तो श्रमिकों ने कहा ठीक है। श्री लकड़ा ने बताया है कि Jharkhand के प्रतिनिधिमंडल ने जिला प्रशासन उत्तरकाशी से भी मुलाकात कर रेस्क्यू ऑपरेशन की जानकारी ली। उन्होंने बताया है कि उच्च क्षमता वाली मशीन लगाकर ड्रिलिंग प्रक्रिया तेजी से शुरू कर दी गई है। 28 मीटर के लगभग ड्रिलिंग की गई और अगर सब कुछ ठीक ठाक रहा तो अगले 24 घंटे में रेस्क्यू होने की संभावना है। 19 से 26 नवंबर तक मनाया जाएगा अबुआ आवास दिवस। जामताड़ा बीडीओ प्रवीण चौधरी ने प्रखंड सभागार में शुक्रवार को पदाधिकारी व कर्मियों के साथ साप्ताहिक समीक्षा बैठक की। इस अवसर पर सभी पंचायतों में 19 से 26 नवंबर तक आवास सप्ताह दिवस मनाने व लंबित आवासों को पूर्ण करने का निर्देश दिया। आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वारा कार्यक्रम का प्रचार प्रसार करने को कहा। वहीं राशन कार्ड के सामाजिक अंकेक्षण में पाए गए त्रुटियों में भी समाधान करने का निर्देश दिया है। पोटो हो खेल मैदान सभी पंचायत में बनाने को कहा। वहीं रोजगार सेवक और पंचायत सचिव को इस योजना का अभिलेख अविलंब प्रखंड कार्यालय में जमा करने को कहा है। साथ ही मनरेगा में मानव दिवस बढ़ाने की भी बात कही गई है। विदेशी पर्यटकों के लिए आकर्षण का केंद्र बना छठ पूजा। छठ महापर्व शुरू हो गया है और Jharkhand के सभी जिलों में इसे लेकर जबरदस्त उत्साह देखने को मिल रहा है। अब छठ पर्व न सिर्फ देश में बल्कि विदेशों में भी विख्यात है। यही कारण है कि विदेशी नागरिकों की भी इस पर्व की ओर दिलचस्पी बढ़ती जा रही है। ताज़ा उदाहरण साहेबगंज के राजमहल का है, जहां विदेशी पर्यटकों ने उत्तर वाहिनी के गंगा तट पर हो रही छठ पूजा की भव्य तैयारी को न सिर्फ देखा बल्कि इसके महत्व को भी समझा। उनके लिए ये सारी चीज़ें आकर्षण का केंद्र रही। बता दें, शनिवार की सुबह पंद्रह विदेशी पर्यटक जल मार्ग होते हुए क्रूज के माध्यम से राजमहल पहुंचे हैं। पहली बार बिरसा मुंडा जेल पहुंचे चीफ जस्टिस। बिरसा मुंडा केंद्रीय कारागृह में शुक्रवार को चीफ जस्टिस संजय कुमार मिश्र पहुंचे और एक घंटे तक निरीक्षण किया। इससे पहले जेल में आज तक किसी चीफ जस्टिस के द्वारा निरीक्षण नहीं किया गया था। बता दें, पहली बार शुक्रवार को चीफ जस्टिस जेल पहुंचे और छोटी से छोटी चीजें की जानकारी ली गई। Jharkhand हाई कोर्ट में जेल में सुविधा और जेल मैनुअल बनाए जाने से संबंधित कई याचिकाओं पर सुनवाई चल रही है। इसी सिलसिले में चीफ जस्टिस संजय कुमार मिश्र ने जेल में सुविधा का निरीक्षण करने की इच्छा जताई थी। इसके बाद उन्होंने जेल का निरीक्षण किया है। चीफ जस्टिस के साथ हाई कोर्ट के पदाधिकारी समेत जेल आईजी, अपर मुख्य सचिव समेत अन्य पदाधिकारी भी मौजूद थे। धन्यवाद।